हेलो स्टूडेंट, स्वागत है आपका YS STUDY POINT में। आज है 22 JANUARY, तो आज 22 JANUARY की CURRENT AFFAIRS हम देखने वाले हैं और इसी के साथ साथ आज 22 तारीख को अयोध्या धाम में राम मंदिर का भी उद्घाटन है। इसके साथ ही हम आज श्री राम का नारा लगाते हुए आज की CURRENT AFFAIRS चालू करते हैं। तो चलते हैं अपने पहले क्वेश्चन की तरफ। आज का हमारा पहला क्वेश्चन है, हाल ही में किसने भारत के पहले डार्क स्काई पार्क का दर्जा दिया गया है? Veerangana Durgavati tiger reserve, Pench tiger reserve, Bandipur tiger reserve, Kanha tiger reserve. तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा option number B, Pench tiger reserve. तो हाल ही में भारत के पहले डार्क स्काई पार्क को दर्जा मिला है जो कि है पेंच टाइगर रिजर्व। इसको हाल ही में डार्क स्काई टाइगर रिजर्व का दर्जा मिला है। अब यहाँ पर डार्क स्काई कहने का मतलब क्या है, तो यहाँ पर मैं आपको बता दूँ डार्क स्काई का कहने का मतलब क्या है। जैसे ही यहाँ के आसपास का जो एरिया होगा ना, तो वो उस एरिया में कोई भी आर्टिफिशियल लाइट नहीं जलाई जाएगी। अगर आर्टिफिशियल लाइट नहीं जलेगी तो वहाँ पर जो नज़ारा होगा अंतरिक्ष का, यानी कि जो आसमान है उसका जो नज़ारा होगा वो बिल्कुल क्रिस्टल क्लियर होगा, जिससे कि वहाँ पर दूरबीन से आ, एक अच्छी स्टडी की जा सकती है अंतरिक्ष की। तो इसलिए इसको क्या कहा गया है, पहला डार्क स्काई पार्क। ठीक, अब यहाँ पर बात किसकी हुई है, पार्क की हुई है, ये आप याद रखना। क्षेत्र इससे पहले घोषित हो चुका है, जिसके बारे में अब हम बात करते हैं। भारत का पहला डार्क स्काई रिजर्व क्षेत्र, ये क्षेत्र कौन सा बना है? ये क्षेत्र बन चुका है लेह लद्दाख में। और इससे पहले हमने क्या पढ़ा था, reserve park, sky reserve park. तो वो क्या था, वो था पेंच टाइगर रिजर्व। अब बात हुई है नेशनल पार्क की, तो वो देख लेते हैं। अपना चौवन चौवन टाइगर रिजर्व कौन सा बना है, फिफ्टी फोर्थ टाइगर रिजर्व कौन सा बना है, वीरांगना दुर्गावती टाइगर रिजर्व। ये कहाँ पर है, ये है एमपी में। अब एमपी की बात हुई है तो अब देख लेते हैं कि एमपी में कौन-कौन से टाइगर रिजर्व हैं, ये देख लेते हैं। तो एमपी में Kanha tiger reserve, Bandhavgarh tiger reserve, Panna tiger reserve, Pench tiger reserve, Sanjay Dubri tiger reserve, Satpura tiger reserve और वीरांगना दुर्गावती टाइगर रिजर्व। तो ये टाइगर रिजर्व कहाँ पर है, मध्य प्रदेश में है। यहाँ पर एक चीज़ और मैं आपको क्लियर कर दूँ, जो पेंच टाइगर रिजर्व है, पेंच टाइगर रिजर्व है, ये दो राज्यों में आता है। कुछ हिस्सा इसका महाराष्ट्र में आता है और कुछ हिस्सा इसका मध्य प्रदेश में आता है, तो दोनों में आ सकता है आपके लिए। चलते हैं नेक्स्ट, इसके बारे में और जान लेते हैं कि पहली पहली जो चीज़ें हुई हैं भारत के अंदर, विश्व के अंदर, उनके बारे में जान लेते हैं। तो उत्तर प्रदेश का पहला सौर शहर कौन सा बना है, तो अयोध्या बना है। भारत का पहला numberless credit card launch किया है, तो किस बैंक ने लॉन्च किया है, इसको एक्सिस बैंक ने लॉन्च किया है। सरकारी स्कूलों में स्मार्ट क्लास की सुविधा देने वाला उत्तर प्रदेश का पहला जिला कौन सा बना है, बरेली। भारत का पहला वेटलैंड शहर कौन सा बनेगा, तो ये उदयपुर बनेगा, जो कि राजस्थान में है। भारत का पहला सोलर साइकिल ट्रैक कहाँ बनेगा, तो ये कहाँ बनेगा, ये हैदराबाद में बनेगा और इसकी लंबाई 23 किलोमीटर होगी। देश का पहला कार्टोग्राफी संग्रहालय का उद्घाटन किया गया है, ये कहाँ पर है, तो ये मसूरी उत्तराखंड में है।
इसका नाम किसके ऊपर रखा गया है? इसका नाम रखा गया है कर जॉर्ज एवरेस्ट के नाम पर, जिसके नाम पर एवरेस्ट चोटी का नाम भी रखा गया है। किस राज्य में भारत का पहला प्रकाश स्तंभ उत्सव मनाया गया? तो ये गोवा के अंदर मनाया गया। पहली बार दिव्यांगजनों का महाकुंभ कहाँ आयोजित किया गया? तो ये आयोजित किया गया वाराणसी में। देश में पहली बार भूमिगत बिजली ट्रांसफार्मर स्टेशन कहाँ स्थापित किया गया? तो ये स्थापित किया गया है बेंगलुरु में। बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन यानी कि बी आर ओ विश्व का सबसे ऊंचा लड़ाकू हवाई क्षेत्र कहाँ बनाएगा? तो ये लद्दाख के न्योमा क्षेत्र में बनाने जा रहा है। इसी के साथ नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं हम। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में क्षेत्रीय सेना दिवस समारोह का आयोजन कहाँ किया गया है? तो ऑप्शन है आगरा, अयोध्या, कानपुर, लखनऊ। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर डी, लखनऊ में इसका आयोजन किया गया। ये कौन से नंबर का है हमारा? Sixty seven, sorry seventy six number का। अब दिवस की बात हुई है तो देख लेते हैं कौन सा दिवस कब मनाया गया। एक JANUARY को मनाया जाता है वैश्विक परिवार दिवस, चार JANUARY को मनाया जाता है वर्ल्ड ब्रेल डे यानी कि विश्व ब्रेल दिवस, पाँच JANUARY को मनाया जाता है राष्ट्रीय पक्षी दिवस, छः JANUARY को मनाया जाता है विश्व युद्ध अनाथ दिवस, नौ JANUARY को प्रवासी भारतीय दिवस, दस JANUARY को विश्व हिंदी दिवस, ग्यारह JANUARY को क्या मनाया जाता है? ग्यारह JANUARY को मनाया जाता है राष्ट्रीय मानव तस्करी जागरूकता दिवस, बारह JANUARY को राष्ट्रीय युवा दिवस, चौदह JANUARY को सशस्त्र बल भूतपूर्व दिवस, पंद्रह JANUARY को क्या मनाया जाता है? भारतीय सेना दिवस, सोलह JANUARY को मनाया जाता है नेशनल स्टार्टअप डे। ठीक, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। हाल ही में भारतीय सेना ने सैन्य इतिहास के डिजिटल संग्रह के लिए कौन सा प्रोजेक्ट शुरू किया है? इंडियन आर्मी प्रोजेक्ट या प्रोजेक्ट टाइगर या प्रोजेक्ट एलिफेंट या प्रोजेक्ट शौर्य संकलन? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर डी, प्रोजेक्ट शौर्य संकलन। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में जासूसी उपग्रह यानी कि स्पाई सैटेलाइट ऑप्टिकल एट का सफल प्रक्षेपण किसने किया है? तो किस देश की स्पेस एजेंसी ने इसका निर्माण किया है यानी कि इसका सफल प्रक्षेपण किया है, ये हमें बताना है। ऑप्शन है इसरो, नासा, जाक्सा या रॉसकॉस्मोस। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर सी, जाक्सा। और ये कहाँ की स्पेस एजेंसी है? तो ये है जापान की स्पेस स्पेस एजेंसी है। और नासा कहाँ की है? तो नासा है यूएसए की। इसरो आपको पता ही है इंडिया की है। रॉसकॉस्मोस ये कहाँ की है? तो ये रसिया की स्पेस एजेंसी है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में जारी राज्य की स्टार्टअप रैंकिंग 2022 में सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन करने वाला राज्य कौन सा बना है? मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश, राजस्थान या गुजरात? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, गुजरात। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। अब इसके बारे में और जान लेते हैं। पहले तो यही जान लो कि इसको जारी कौन करता है, तो department for promotion of industry and internal trade यानी कि डीपीआईआईटी इसको जारी करता है।
अब इस रिपोर्ट के बारे में जान लेते हैं। स्टार्टअप रैंकिंग रिपोर्ट है, ये पांच कैटेगरीज में डिवाइडेड है। इस पांच कैटेगरी को हम देखेंगे। इसमें सर्वश्रेष्ठ जो राज्य हैं उनको देखेंगे हम, जो टॉप टॉप पर रहे हैं। सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन करने वाले राज्यों में सबसे पहले नंबर पर कौन है? गुजरात। शीर्ष प्रदर्शन करने वाले राज्यों में पहले नंबर पर कौन है? पंजाब। नेतृत्व करने वाले राज्यों में कौन है? यूपी। महत्वाकांक्षी नेतृत्व करने वाले राज्यों में कौन सा है? बिहार। उभरते स्टार्टअप पारिस्थितिकी तंत्र विकसित करने वाले राज्यों में कौन सा है? छत्तीसगढ़। तो हमसे क्वेश्चन में किसका पूछा गया था? हमसे क्वेश्चन में पूछा गया था सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन करने वाले राज्यों में, तो हमसे पूछा गया था गुजरात के बारे में। यह आप देख सकते हो, पूरा आपके सामने है, जो भी पूछा जाए आप उसका आंसर लगा सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। एडलमैन ट्रस्ट बैरोमीटर 2024 में भारत को कौन सा स्थान मिला है? पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर बी, दो, यानी कि दूसरा वा स्थान मिला है भारत को। अब इस एडलमैन ट्रस्ट बैरोमीटर का अर्थ क्या है ये जान लेते हैं। एडलमैन ट्रस्ट बैरोमीटर का मतलब ये है कि किसी देश की पॉपुलेशन यानी कि वहाँ की जनसंख्या अपने न्यूज़ मीडिया चैनल पर कितना विश्वास करती है, वहाँ के मीडिया पर कितना विश्वास करती है, ये इसमें होता है। तो इसमें भारत की पॉपुलेशन जो जनसंख्या है वो अपने मीडिया पर बहुत ज़्यादा विश्वास रखती है, इसीलिए उसको क्या स्थान मिला है? दूसरा स्थान मिला है। अब आप सोच रहे होंगे कि पहले नंबर पर कौन सा है, तो पहले नंबर पर है चाइना। तो चाइना के लोग अपनी न्यूज़ मीडिया चैनल पर बहुत ज़्यादा विश्वास रखते हैं। नेक्स्ट और देख लेते हैं सारी रैंकिंग और इंडेक्स देख लेते हैं जो रिसेंट 2023 में रिलीज हुए थे। वर्ल्ड हैप्पीनेस इंडेक्स यानी कि विश्व प्रसन्नता सूचकांक 2023 में भारत की रैंक क्या है? तो 126वीं रैंक है। इसमें टॉप पर कौन सा देश रहा है? शीर्ष पर रहा है फिनलैंड। ग्लोबल पीस इंडेक्स यानी कि विश्व शांति सूचकांक 2023, इसमें भारत की स्थिति क्या है? 126वीं है, समान जैसे कि प्रसन्नता है वैसी शांति है। इसमें शीर्ष पर कौन सा देश है? आइसलैंड है। ग्लोबल जेंडर गैप इंडेक्स, इसमें भारत का स्थान 127वां है और आइसलैंड इसमें भी टॉप पर है। इसको जारी कौन करता है? वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम इसको जारी करता है। ग्लोबल फायर पावर इंडेक्स 2023, इसमें भारत की स्थान क्या है? इसमें भारत का स्थान चौथा है। इसमें पहला स्थान किसका है? यूएसए का। अब हम बात करें चाहे 2023 की या 2024 की, दोनों में ये चीज़ें समान हैं, ठीक, इतना आपको याद रखना है। ऊर्जा संक्रमण सूचकांक यानी कि एनर्जी ट्रांजिशन इंडेक्स 2023, इसमें भारत की स्थिति क्या है? सड़सठवीं। इसमें टॉप किसने किया है? स्वीडन ने। क्या है? ऊर्जा संक्रमण सूचकांक यानी कि एनर्जी ट्रांजिशन इंडेक्स, इसको भी जारी कौन करता है? वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम। इसमें भारत की स्थिति सड़सठ है। वैश्विक प्रतिस्पर्धा सूचकांक यानी कि वर्ल्ड कॉम्पिटिटिव इंडेक्स 2023, इसमें भारत की स्थिति क्या है? चालीसवीं है। इसमें टॉप पर कौन है? डेनमार्क है। अब बात करें वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम इंडेक्स की, तो इसमें भारत की स्थिति क्या है? एक सौ इकसठ है और इसमें टॉप पर है नॉर्वे। इस रिपोर्ट को जारी कौन करता है? इसको जारी करता है रिपोर्ट्स विदाउट बॉर्डर। नेक्स्ट, आर्थिक स्वतंत्रता सूचकांक यानी कि इकोनॉमिक फ्रीडम इंडेक्स, इसमें भारत की स्थिति क्या है? एक सौ इकतीसवीं है और इसमें टॉप पर कौन है? Singapore. Hurun global unicorn index, unicorn का कहने का मतलब क्या है? एक हज़ार करोड़ से ज़्यादा की संपत्ति वाली कंपनियां। तो इसमें ऐसी कंपनी ज़्यादा किस देश में है ये ये बताता है। तो सबसे ज़्यादा किस में है? यूएस में है, उसके बाद चाइना, उसके बाद इंडिया। तो इंडिया की कौन सी पोजीशन है? तीसरी। वर्ल्ड बैंक के द्वारा एक रसद प्रदर्शन सूचकांक जारी किया जाता है जिसको इंग्लिश में लॉजिस्टिक परफॉर्मेंस इंडेक्स कहते हैं। इसके 2023 के सूचकांक में भारत की स्थिति क्या है? अड़तीसवीं है और इसमें टॉप पर कौन है? इंडिया, सॉरी यूएसए है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में जारी ब्रांड फाइनेंस की 2023 रैंकिंग में भारत का सबसे मजबूत ब्रांड कौन सा बना है? एलआईसी, जियो, एसबीआई या एचडीएफसी। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, जियो। तो जियो हाल ही में ब्रांड फाइनेंस की 2023 रैंकिंग में भारत पहला स्थान पर रहा है भारत के अंदर। अगर विश्व के अंदर बात करें तो जियो सत्रहवें नंबर पर है। अब देख लेते हैं विश्व में सबसे पहले नंबर पर कौन है। तो सबसे पहले नंबर पर है वीचैट, दूसरे नंबर पर यूट्यूब, तीसरे नंबर पर गूगल, सत्रहवें नंबर पर है जियो, तेईसवें नंबर पर एलआईसी और चौबीसवें नंबर पर एसबीआई। तो भारत के अंदर बात करेंगे तो जियो का क्या स्थान हो जाएगा? जियो का स्थान हो जाएगा पहला, एलआईसी का दूसरा और एसबीआई का तीसरा। ये भी याद रखेंगे आप। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में जारी रिपोर्ट के अनुसार सभी तरह के मवेशियों के दूध उत्पादन में विश्व में शीर्ष पर कौन है? चाइना, यूएसए, इंडिया या ब्राजील? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा देश भारत सबसे शीर्ष पर है। अब कुछ फैक्ट्स जान लेते हैं। पशुपालन और डेयरी मंत्रालय के पहले तो यही बता दो कि मिनिस्टर कौन है इसके। तो इसके मिनिस्टर हैं पुरुषोत्तम रूपाला, इसके मिनिस्टर हैं। और देख लेते हैं अब कुछ फैक्ट्स आप नोट करोगे। भारत विश्व के कुल दूध उत्पादन में 24% का योगदान देता है। पिछले नौ वर्षों में, पिछले नौ वर्षों में दूध का उत्पादन, दूध का उत्पादन लगभग सत्तावन प्रतिशत से भी अधिक बढ़ा है नौ वर्षों के अंदर ही। इसी का परिणाम है कि प्रति व्यक्ति दूध की उपलब्धता 2022-23 में चार सौ उनसठ ग्राम प्रतिदिन हो गई है।
देश की अर्थव्यवस्था में डेयरी क्षेत्र का कितना योगदान है? पाँच प्रतिशत का योगदान है। तो ये कुछ फैक्ट्स हैं आपको याद रखने हैं। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो चलते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन पर अपने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य ने महतारी वंदना योजना शुरू की है? छत्तीसगढ़, उड़ीसा, झारखंड या बिहार? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा हमारा? ऑप्शन नंबर ए, छत्तीसगढ़। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा। अब बात छत्तीसगढ़ की हुई है तो छत्तीसगढ़ के बारे में और फैक्ट्स भी जान लेंगे। युवा मितान परिवहन योजना, मुख्यमंत्री ग्रामीण आवास न्याय योजना, मुख्यमंत्री वृक्ष संपदा योजना, मुख्यमंत्री मितान योजना और कौशल्या मातृत्व योजना, ये कहाँ पर चल रही हैं सारी? ये सारी चल रही हैं छत्तीसगढ़ के अंदर। अब बात करें छत्तीसगढ़ के धमतरी जिले के नागरी दुबराज चावल को जीआई टैग मिला है। 2023 के PEN book of life time achievement award पाने वाले विनोद कुमार ये अवार्ड पाने वाले भारतीय एशियाई मूल के पहले व्यक्ति बने हैं। Indravati national park, Kanger Ghati national park, Guru Ghasidas Guru Ghasidas national park, Achanakmar national tiger reserve और इंद्रावती टाइगर रिजर्व ये कहाँ पर हैं? ये सारे छत्तीसगढ़ के अंदर हैं। लेमारू हाथी अभ्यारण्य भी कहाँ पर है? छत्तीसगढ़ के अंदर। और पंडवानी नृत्य यहाँ का बहुत ज़्यादा बहुत ही ज़्यादा फेमस एक नृत्य है, ये यहाँ पर किया जाता है छत्तीसगढ़ के अंदर। और इसको करने वाली तीजन बाई पहली महिला कलाकार हैं। और इसके साथ साथ एक चीज़ और जान लो, छेरा छेरा महोत्सव और हरेली त्यौहार, ये दोनों त्यौहार कहाँ मनाए जाते हैं? छत्तीसगढ़ के अंदर मनाए जाते हैं। एक हरेली से संबंधित यानी कि हरेली से थोड़ा रिलेटेड, यानी कि रिलेटेड मैं क्यों कह रहा हूँ, क्योंकि वो उस त्यौहार का नाम है हरेला। हरेला त्यौहार ये कहाँ मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है यूके के अंदर, यानी कि उत्तराखंड के अंदर इसको मनाया जाता है। ये चीज़ आप याद रखोगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में भारत के नंबर वन शतरंज खिलाड़ी कौन बन गए हैं? R Praggnanandhaa, D Gukesh, D Vaishal R Vaishali Babu या नन ऑफ these. तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा option number A, R Praggnanandhaa. इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। अब बात चेस की हुई है तो चेस के बारे में और भी फैक्ट्स जान लेते हैं। भारत के पहले ग्रैंड मास्टर कौन बने थे? तो विश्वनाथन आनंद बने थे। इनको लाइटनिंग किड ऑफ इंडिया भी कहा जाता है। इनके ऊपर एक किताब लिखी गई जिसका नाम है माइंड मास्टर। इनको उन्नीस सौ इक्यानवे बानवे में राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार मिला था और ये पुरस्कार पाने वाले पहले खिलाड़ी बने थे। सबसे युवा ग्रैंड मास्टर कौन बना है? तो डी गुकेश बना है। चेस वर्ल्ड कप 2023 कहाँ पर हुए थे? तो ये बाकू में हुए थे, अजरबैजान के अंदर बाकू में। मैग्नस कार्लसन ने इस वर्ल्ड कप को जीता था आर प्रज्ञानंदा को हराकर। बात करें FIDE world cup under twenty junior rapid chess championship की, तो इसमें इटली, ये इसमें सॉरी ये इटली में हुआ था और इसको जीता किसने था? रौनक साधवानी ने जीता था। और रौनक साधवानी है कहाँ के? नागपुर के। वर्ल्ड चेस डे कब मनाया जाता है? 20 जुलाई को मनाया जाता है। भारत में पहली बार चेस एकेडमी कहाँ खुलेगी? तो ये भुवनेश्वर में खुलेगी। चवालीसवां फिडे चेस ओलंपियाड कहाँ पर हुआ? तो ये पहली बार हमारे भारत देश में हुआ है और ये 2022 में हुआ था। इसमें जो मस्कट है यानी कि शुभंकर है वो क्या था? एक थम्बी था। जैसे कि ये पीछे घोड़ा दिख रहा है तुम्हें, इसी प्रकार का एक थम्बी, एक घोड़ा टाइप का शुभंकर था।
2024 में फिडे चेस ओलंपियाड कहाँ पर होगा? तो ये बुडापेस्ट में होगा। फिडे का मुख्यालय कहाँ पर है? तो लूजन में है। लूजन कहाँ पर है? स्विट्जरलैंड के अंदर। यह इसके जो प्रेसिडेंट है वो कौन है? अराकाडी वॉर्कोविच हैं और वाइस प्रेसिडेंट अपने ही देश के विश्वनाथन आनंद हैं। तो ये आपको याद रखना है। इसी के नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में भीमराव अंबेडकर की प्रतिमा स्टैच्यू ऑफ सोशल जस्टिस का किस राज्य में अनावरण किया गया है? कर्नाटक, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, तमिलनाडु। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर सी, तेलंगाना। तो अब बात स्टैच्यूज की हुई है तो देख लेते हैं कहाँ पर कौन सा स्टैच्यू बना है। पीयूष गोयल ने तमिलनाडु में भारत के पहले फाइनेंस मिनिस्टर जो थे आर के षणमुखम शेट्टी, इनकी जो प्रतिमा है इसका अनावरण किया था। नई संसद भवन का निर्माण की डिजाइन किसने बनाई थी? तो डॉक्टर विमल पटेल ने बनाई थी। तेलंगाना के अंदर हैदराबाद के अंदर अंबेडकर जी की मूर्ति बनाई गई है 125 फुट की। तो ये 125 फुट की तो मूर्ति बनाई गई है, पर इसमें इक्यासी मीटर, 81 मीटर जोड़ दोगे तो इसका एक जो मंच है, जैसा कि आपको इसमें मंच दिखेगा, ये जो मंच है इसका ये इक्यासी मीटर का है, ये इक्यासी मीटर का है। और इसमें जब हम इक्यासी मीटर को ऐड कर देंगे, इसमें हम इक्यासी मीटर को ऐड कर देंगे तो कितना बनेगा हमारा 206 फीट की ये प्रतिमा बन जाएगी पूरी टोटल। ठीक है, तो आपको अगर पूरा मंच सहित पूछा जाए तो कितने बताना है, 206 फीट। अब बात करें इसके जो वास्तुकार हैं वो कौन है, रामवी सुतार हैं। स्टैच्यू ऑफ प्रॉस्पेरिटी ये कहाँ पर बनी हुई है? ये बेंगलुरु के अंदर बनी हुई है। केम्पेगौड़ा जी की ये मूर्ति है, ये 108 फीट की है। इसके भी वास्तुकार कौन है? रामवी सुतार हैं। भगवान शिव जी की जो स्टैच्यू बनी है, प्रतिमा बनी है, जिसको कि स्टैच्यू ऑफ बिलीफ के नाम से भी जाना जाता है, जो कि राजस्थान के नाथद्वारा जिले में बनी है। इसकी हाइट कितनी है? 112 मीटर है। स्टैच्यू ऑफ नॉलेज यानी ज्ञान की प्रतिमा भीमराव अंबेडकर की, ये भी ये बनी है महाराष्ट्र के लातूर जिले में। इसकी हाइट कितनी है? 70 फुट। स्टैच्यू ऑफ इक्वलिटी ये हैदराबाद में बनी है, संत रामानुजाचार्य की, इसकी हाइट है 216 feet. Statue of unity Sardar Patel की कहाँ पर? एक सौ बयासी मीटर की है ये, ये गुजरात में है, ये आपको पता ही है। नई दिल्ली में महात्मा गांधी की प्रतिमा का अनावरण प्रेसिडेंट ने किया था। इसकी हाइट कितनी है? 12 फीट है। दुनिया की सबसे ऊंची नटराज प्रतिमा कहाँ बनी है? तो ये न्यू न्यू दिल्ली में बनी है। इसकी हाइट कितनी है? 28 फीट। और इसको बनाया किसने? राधा कृष्णन ने बनाया। एमपी के सीएम ने ओमकारेश्वर, जो पूर्व मुख्यमंत्री रहे थे शिवराज सिंह, उन्होंने 108 फीट की आदि शंकराचार्य की प्रतिमा का अनावरण किया है। इसको स्टैच्यू ऑफ वननेस कहा जाता है। भारत के बाहर भीमराव अंबेडकर की सबसे ऊंची प्रतिमा स्थापित की गई है अमेरिका के मैरीलैंड में। ये 19 फीट की ऊंची प्रतिमा है। स्टैच्यू को स्टैच्यू ऑफ इक्वलिटी के नाम से जाना जाता है। इसके भी वास्तुकार कौन है? रामजी सुतार इसके वास्तुकार हैं।
तो ये हमने प्रतिमा देख ली जो भी है, बट अब इसमें एक चीज़ और तुम ध्यान रख सकते हो एक चीज़ का कि इसमें से तीन प्रतिमाएँ हैं जो किसकी हैं, भीमराव अंबेडकर की। एक तो ये महाराष्ट्र के अंदर, दूसरी भीमराव अंबेडकर की कहाँ पर है, अमेरिका के अंदर मैरीलैंड में, और तीसरी ये अभी बनी है तेलंगाना के अंदर हैदराबाद में। इसकी हाइट कितनी है, 125 फीट। ठीक, ये आप याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में आयोजित सैंतालीसवां कोलकाता पुस्तक मेले में थीम देश कौन सा रहा है? यूके, ब्राजील, ऑस्ट्रेलिया या रसिया? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा यूके, यानी कि United Kingdom, Britain. Next question, हाल ही में भारत का पहला ग्राफीन केंद्र यानी कि India innovation centre for graphene किस राज्य में स्थापित किया गया? केरल, कर्नाटक, तमिलनाडु, तेलंगाना। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, केरला। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। अब केरल की बात हुई तो केरल के बारे में जान लेते हैं। यहाँ की कैपिटल क्या है? तिरुवनंतपुरम है। सीएम पिनराई विजयन, गवर्नर हैं आरिफ मोहम्मद खान। केरल को मसालों के बाकी नाम से जाना जाता है। सबरीमाला मंदिर केरल में ही है। कथकली और मोहिनीअट्टम डांस यहाँ के शास्त्रीय नृत्य हैं। केला, सॉरी, करेला, केरल के तट को क्या कहते हैं? मालाबार तट भी कहते हैं। यहाँ पर साइलेंट वैली नेशनल पार्क और Periyar national park, Eravikulam Vikulam national park और इडुक्की डैम पेरियार नदी पर है। तो ये कुछ फैक्ट्स हैं आपको याद रखने हैं। यहाँ पर लोकसभा की सीट कितनी है? 20 है। राज्यसभा की 9 सीट हैं और 140 सीटें विधानसभा की हैं। अब किन वजहों से केरल हाल ही में न्यूज़ में रहा था वो देख लेते हैं। दिसंबर 2023 में वैश्विक आयुर्वेद मेला कहाँ पर हुआ था? तो तिरुवनंतपुरम में हुआ था। इंडिया स्किल्स रिपोर्ट 2024 भारत में काम करने के लिए सबसे पसंदीदा राज्य किसको माना गया? तो केरल को माना गया। पांचवें राज्य खाद्य सुरक्षा सूचकांक 2022 के अनुसार बड़े राज्यों में केरल शीर्ष पर है खाद्य सुरक्षा सूचकांक में। किसमें? खाद्य सुरक्षा सूचकांक में। अब बात करें पहले साहित्य के शहर कौन सा बना है? भारत का पहला साहित्य का शहर कौन सा बना है? तो ये बना है कोझिकोड। सभी जिलों में हॉल मार्किंग केंद्र वाला, हॉल मार्किंग केंद्र वाला भारत का पहला राज्य कौन सा बना है? तो ये केरल बना है। जिला स्तरीय पेड़ फूल पक्षी घोषित करने वाला, तो जिला स्तर पर पेड़ फूल पक्षी आदि को घोषित करने वाला ये पहला जिला कौन सा बना है? तो ये कासरगोड बना है। भारत का पहला एआई स्कूल कहाँ लॉन्च किया गया? तो तिरुवनंतपुरम में लॉन्च किया गया। इसका नाम क्या है? शांतिगिरी विद्या भवन। नेहरू ट्रॉफी नेहरू ट्रॉफी जो कि एक नौका रेस होती है उसमें मिलती है, ये भी कहाँ पर होता है? तो केरला में होता है। नौवा मालाबार नदी महोत्सव कहाँ मनाया गया? तो ये केरल में मनाया गया। शुभ यात्रा योजना कहाँ चल रही है? तो ये केरल में चल रही है। नीति आयोग की सहायता से देश का पहला मत्स्य पालन अटल इंक्यूबेशन सेंटर कहाँ स्थापित किया गया? तो ये केरल में स्थापित किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। हाल ही में विश्व टेबल टेनिस प्रतियोगिता में खिताब जीतने वाली पहली भारतीय महिला कौन सी बनी है? मणिका बत्रा, अंकिता दास, श्रीजा अकुला या पौलोमी घटक? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा option number C, Sreeja Akula. इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। और जान लेते हैं, इसी जीत के साथ वर्ल्ड टेबल टेनिस प्रतियोगिता में जो ये हैं, ये पहली भारतीय महिला खिलाड़ी बन गई हैं। इंटरनेशनल टेबल टेनिस फेडरेशन में गवर्निंग बॉडी में शामिल होने वाली पहली भारतीय महिला कौन बनी है? तो वीटा दानी बनी है, ये भी आप रखना आपको। Table tennis federation of India की पहली महिला अध्यक्ष कौन बनी है? तो मेघना अहलावत बनी है। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। कन्वर्सेशंस विद औरंगजेब नामक उपन्यास किसने लिखा है? चारू निवेदिता, नंदिनी कृष्णन, रघुराम राजन या अश्विनी कुमार? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा हमारा? Option number A, Charu Nivedita इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। अब बुक्स की बात हुई है तो बुक्स देखेंगे सारी के सारी हम। अभिषेक चौधरी के द्वारा एक किताब लिखी गई जिसका नाम है Vajpayee the ascent of the Hindu right 1924 to 1997, sorry 1977। Debashish Chatterjee के द्वारा लिखी गई किताब का नाम है Krishna the seventh sense. Vinod मन मानकारा ने लिखी है prism the ancestral abode of rainbow. Ranjit Pratap ने लिखी है as the wheel turns. Doctor Om Prakash Kaul ने लिखी है राग प्रकाश। टी एन शेषन ने लिखी है, जो कि हमारे पहले चीफ इलेक्शन कमिश्नर रहे हैं, इन्होंने लिखी है through the broken glass. Sarika Bhardwaj, इन्होंने लिखी है अ फूल्स एनर्जी। ऋषिराज ने लिखी है कारगिल एक युद्ध एक यात्री की जुबानी। सोलह आना बबलू, इन्होंने लिखी है भारत और पूर्व बागान के पूर्व डिफेंडर सुब्रत भट्टाचार्य की एक आत्मकथा है। सोलह आना बबलू एक किताब है, इसको भारत और पूर्व बागान के पूर्व डिफेंडर सुब्रत भट्टाचार्य ने लिखा है, मतलब उनकी आत्मकथा है ये। अभय के, अभय के ने क्या लिखा है, यानी कि अभय कुमार ने लिखा है मानसून किताब को लिखा है।
नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में पेप्सिको इंडिया के नए सीईओ कौन बने हैं? रश्मि शुक्ला, रघुराम अय्यर, विकास शील या जागृत कोटेचा? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी, जागृत कोटेचा इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में पीएम नरेंद्र मोदी ने किस राज्य में Boeing India engineering and technology centre का उद्घाटन किया है? तेलंगाना, कर्नाटक, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा आपका option number D, Andhra Pradesh. Next question, हाल ही में विंग्स इंडिया 2024 में सर्वश्रेष्ठ हवाई अड्डे का पुरस्कार किसने जीता है? Begumpet high port, Bengaluru airport, Lucknow airport या कोची एयरपोर्ट? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा option number B, Bengaluru airport. इस विंग्स इंडिया 2024 का आयोजन कहाँ पर हुआ था अगर ये पूछा जाए तो ये आयोजन कहाँ पर हुआ था? बेगमपेट में इसका आयोजन हुआ था। और इसमें जो सर्वश्रेष्ठ हवाई अड्डे का पुरस्कार है वो दो ने जीता है, एक तो बेंगलुरु एयरपोर्ट ने जीता है और दूसरा जीता है इंदिरा गांधी इंटरनेशनल एयरपोर्ट, यानी कि जो दिल्ली वाला इंदिरा गांधी इंटरनेशनल एयरपोर्ट है इसने, और बेंगलुरु का एयरपोर्ट जिसको हम केम्पेगौड़ा एयरपोर्ट भी कहते हैं, इन दोनों ने इस सर्वश्रेष्ठ हवाई अड्डे का पुरस्कार जीता है। और इसका आयोजन कहाँ पर हुआ था? विंग्स इंडिया 2024 का बेगमपेट एयरपोर्ट में हुआ था। और कैटेगरीज में जान लेते हैं। बेस्ट एयरलाइंस के लिए अवार्ड किसको मिला था? विस्तारा एयरलाइंस को मिला था। Innovation champion award. Sustainability champion award किसको मिला है? एयर इंडियन एक्सप्रेस को मिला है। बेस्ट कार्गो सर्विस अवार्ड किसको मिला है? स्काईवेज एयर सर्विस को मिला है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किस राज्य में कनुम्मा त्यौहार मनाया गया? केरला, तमिलनाडु, तेलंगाना, कर्नाटका। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा आपका option number C, Telangana. Telangana में मनाया गया है कनुम्मा त्यौहार। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में जाति आधारित जनगणना शुरू करने वाला दूसरा राज्य कौन सा बना है? बिहार, आंध्र प्रदेश, झारखंड या उड़ीसा? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा हमारा? Option number B, Andhra Pradesh इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। अब बात करें इस क्वेश्चन की तो इसमें पूछा गया है आपसे कि दूसरा राज्य कौन सा बना है। तो आपके दिमाग में आ रहा होगा पहला राज्य कौन सा बना है, तो पहला राज्य बना है बिहार। तो ये कैसा पहला राज्य बना है जिसने कि कास्ट बेस्ड सेंसस किया था बिहार ने।
के साथ आज का CURRENT AFFAIRS हमारा समाप्त होता है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी हो तो वीडियो को शेयर ज़रूर करें, आपकी अति कृपा होगी। और वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। आपका दिन।